इसका फ्लेयर इन्होंने कितना दिया, ऐसा तो नहीं है कि इसका फ्लेयर बहुत ही कम दे दिया है, ये भी हमें देख लेना है। उसके बाद ही आप अपने पैसे इन्वेस्ट करिएगा कि हाँ आपको ये लहंगा खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। Hello friends, welcome and welcome back to my channel traditional stylist Priyanka. आज की वीडियो जो है meesho Haul पे होने वाली मीशो लहंगे का वीडियो मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। आप ही ने रिक्वेस्ट किया था इस लहंगे का रिव्यू हमसे शेयर करिए, तो वही वीडियो मैं लेके आ गई हूँ। हमेशा की तरह honest review देने वाली हूँ कि आपको किस चीज़ में इन्वेस्ट करना चाहिए, किस में नहीं इन्वेस्ट करना चाहिए, इसकी लेंथ, इसका फ्लेयर कितना है, इसकी क्वालिटी कैसी है, सब कुछ डिटेल में बताने वाली हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो मेक श्योर कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। चलिए बहुत ज़्यादा बातें न करते अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आज के वीडियो में मैं जो आपसे लहंगे की, अभी तक मैंने इसको पैकेट को खोला नहीं है, आपके सामने ही अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ। एकदम अच्छे से आपको दिखा देती हूँ कि हाँ मैंने इस पैकेट को नहीं ओपन किया है, नहीं तो फिर बहुत सारे कमेंट आते हैं कि हाँ आपने पार्सल पहले ही ओपन कर लिया था, आप झूठ बोल रही थी। <laughs> तो इसीलिए मैं अच्छे से इस पैकेट को आपको दिखा दे रही हूँ कि मैंने अभी तक इसे ओपन नहीं किया है। चलिए फटाफट से ओपन कर लेते हैं। और हमेशा की तरह मैं हाथ से ही ओपन करने वाली हूँ। हाथ से ही ओपन करने पे लोग सोचते हैं ना कि पहले से ओपन किया हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप सीज़र से ही पैकेट को ओपन कर सकते हैं, आप हाथ से भी ओपन कर सकते हैं। बात करते हैं अब लहंगे की, बहुत हो गई इधर उधर की बातें। और बहुत ही अच्छे से जो है आपको इस तरह से पैकेट में ये रिसीव होता है जिप वाले बैग में। और फर्स्ट लुक की बात की जाए तो जैसा इमेज में कलर दिखाया गया था सेम वही कलर है, मतलब ये जो पेस्टल पिंक कलर होता है ना सेम वही कलर है, एकदम खुला वाला पिंक नहीं है, पेस्टल पिंक कलर है इसका। जैसा इमेज में कलर दिखाया गया था सेम वैसा ही नज़र आ रहा। पन्नी बहुत ही आवाज़ कर रही है, सबसे पहले इसे हटाते हैं। और फर्स्ट लुक की बात की जाए तो ये लहंगा इस तरह से दिखता है, आप देखिए फ्रेंड्स इस तरह से है। और चलिए फटाफट से ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि लहंगा कैसा। सबसे पहले मैं जो इसका स्कर्ट होता है जो कि लहंगे की जान होती है, सबसे पहले हम उसी के बारे में बात करेंगे। फटाफट से ओपन कर लेती हूँ। और एक बात और फ्रेंड्स, अब यहाँ पे मैं वीडियो स्टॉप करने वाली हूँ क्योंकि सबसे पहले मैं इसे ट्राई ऑन करके देखूँगी कि इसका लुक कैसा आ रहा है, ताकि ईच एंड एवरी डिटेल में आपको अच्छे से बता सकूँ। तो पहले ट्राई ऑन शूट करूँगी, फिर उसके बाद जो है वीडियो शूट करूँगी कि हाँ इस लहंगे में पूरी फुल डिटेल क्या है। तो फर्स्ट हम इसका लहंगा देख लेते हैं। ये है इसका लहंगे का वेस्ट लाइन है, इस तरह से कमर पे आप देखिए फ्रेंड्स इस तरह से बहुत ही खूबसूरत से एम्ब्रॉयडरी की गई है। Zari work and sequence work की एम्ब्रॉयडरी की गई, काफ़ी बड़े बड़े सीक्वेंस इसमें लगे हुए हैं, जो कि ना अगर आप जब दूर से देखेंगे ऐसा लगेगा ना मिरर वर्क का काम किया गया। तो मुझे बहुत ही प्यारा लगा कि हाँ ये बड़े बड़े सीक्वेंस लगे हैं। तो क्योंकि मिरर जब अगर चिपकाए हैं ना तो उनका निकलने का भी डर रहता है, और सीक्वेंस अच्छे से इसमें टकिन है, मतलब एम्ब्रॉयडेड है, तो वो निकलेगा भी नहीं और लुक बहुत ही प्यारा आएगा, काफ़ी ब्लिंगी सा आएगा और एकदम आपको दूर से ना मिरर वाली वाइब भी आ जाएंगे और हैवी भी नहीं होगा लहंगा, क्योंकि मिरर अगर इतने ज़्यादा लगे रहेंगे ओरिजिनल मिरर तो काफ़ी हैवी हो जाएगा लहंगा। इस तरह से ये इस पर आप देखिए फ्रेंड्स, पास से देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इस पर एम्ब्रॉयडरी की ये कलर आपको एकदम क्लियर हो रहा होगा फ्रेंड्स।
जैसा आपको इमेज में जो कलर दिखाया गया है ना, सेम वही कलर आपको मिलता है। पेस्टल पिंक कलर है, काफ़ी प्यारा सा पिंक कलर है। कैमरे में आपको हल्का सा डिफरेंस नज़र आएगा, लेकिन इमेज में meesho की जो पिक्चर लगी हुई है ना, सेम वही वाला कलर आपको आने वाला है। इसलिए मैं यहाँ पे बार बार क्लियर कर रही हूँ, क्योंकि ना पेस्टल कलर के जो भी क्लॉथ होते हैं ना, वीडियो में ना थोड़ा सा हल्का सा उन्नीस बीस का कलर का अंतर आ जाता है, तो इसलिए आप कलर का ध्यान रखिएगा। जैसा meesho में जो कलर दिखाया गया है फोटो में, वही कलर आपको मिलने वाला है। और कमर के पास ही आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ना आपको बारीक बारीक से प्लीट्स नज़र आ रहे होंगे, तो इस वजह से प्लीट्स की वजह से इस लहंगे का फ्लेयर भी बहुत ही अच्छा होने वाला है, वो भी हम मेज़र करके देखेंगे। और पूरी स्ट्राइप स्ट्राइप में आपको ये एम्ब्रॉयडरी की डिटेलिंग दिख रही होगी, इस तरह से इस पर एम्ब्रॉयडरी की गई है। नीचे के साइड में काफ़ी डेंस एम्ब्रॉयडरी की गई है, मैं आपको दिखाती हूँ अभी। इस तरह से पूरा इस पर एम्ब्रॉयडरी किया गया, बहुत ही खूबसूरत इस पर एम्ब्रॉयडरी की गई, बहुत ही प्यारा लग रहा है। एकदम हैवी लहंगे का लुक आने वाला है, नो डाउट बहुत ही हैवी लुक आएगा इस लहंगे का पहनने के बाद। और वेट इसका बहुत ही ज़्यादा नहीं है, बहुत ही लाइट वेटेड में आपको ये लहंगा मिलने वाला है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरह से जैसा इमेज में एम्ब्रॉयडरी दिखाई गई है ना, सेम वही आपको एम्ब्रॉयडरी मिल रही है। मुझे ये बात बहुत ही अच्छी लगी, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना, हम किसी भी ऑनलाइन शॉपिंग ऐप पे जो पिक्चर देखते हैं ना, उससे काफ़ी डिफरेंट आ जाता है, लेकिन पिक्चर से बिल्कुल एकदम सेम डिक्टो सेम वही एम्ब्रॉयडरी आई, एकदम बिल्कुल मिलता जुलता लग रहा है। बस हमें इसकी वेस्ट लेंथ देखनी है, लहंगे की लंबाई देख लेनी है कि हाँ कितने हाइट तक के लोगों की आएगी, इसका फ्लेयर इन्होंने कितना दिया, ऐसा तो नहीं है कि इसका फ्लेयर बहुत ही कम दे दिया है, ये भी हमें देख लेना है। उसके बाद ही आप अपने पैसे इन्वेस्ट करिएगा कि हाँ आपको ये लहंगा खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। तो इस तरह से बहुत ही खूबसूरत इस पर एम्ब्रॉयडरी की गई है, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा लग रहा है। और इसके अंदर की लेयरिंग की हम बात कर लेते हैं कि इसमें इन्होंने क्या क्या हमें डिटेलिंग दी हुई है। तो जो फर्स्ट लेयर आपको दिख रही है ना, जॉर्जेट के फैब्रिक का लहंगा है, काफ़ी सॉफ्ट वाला जॉर्जेट है, एकदम वो खुरदुरा वाला जॉर्जेट नहीं है, सॉफ्ट जॉर्जेट का फैब्रिक आपको मिल जाता है। फर्स्ट लेयर में आपको इस तरह से इतना चौड़ा सा जो है कैनवास का पट्टा मिल जाता है, बहुत ही हार्ड नहीं होता है, सेमी हार्ड फैब्रिक होता है जो कि लहंगे को काफ़ी बॉडी देता है। उसके बाद जो है ना आपको इसमें इनर की डिटेलिंग मिल जाती है, सेम वही कलर की इनर लगी हुई, क्योंकि जॉर्जेट का लहंगा है तो पूरा फुल इनर लगा हुआ है। और इनर के फैब्रिक की क्वालिटी की बात की जाए ना फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का लगाया है, क्रेप का फैब्रिक है, अच्छी क्वालिटी का फैब्रिक का इनर इन्होंने लगाया है। उसके बाद आपको इतना चौड़ा सा इसमें कैन कैन की भी डिटेलिंग मिल जाती है। मतलब इसकी जो प्राइस है फ्रेंड ना, चौदह सौ सेवेंटी फोर समथिंग है प्राइस, मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगी। मतलब प्राइस के अकॉर्डिंग इन्होंने इसमें कैनवास का पट्टा भी लगा हुआ है, इस तरह से इसमें कैन कैन भी लगी हुई है। एक बार मैं आपको पूरा दिखा देती हूँ कैन कैन. इस तरह से इसमें ये कैन कैन लगी हुई है, इस तरह से इतनी बड़ी सी, तो काफ़ी अच्छा सा फ्लेयर आ जाएगा। उसके बाद जो है इस तरह से एक और फैब्रिक लगा हुआ है जो कि can can आपके पैरों में ना लगे, इसलिए इन्होंने एक और लेयर लगाई हुई है। तो ये है इसकी अंदर की लेयरिंग है, काफ़ी अच्छे से की गई है, मुझे बहुत ही अच्छा लगा इसकी डिटेलिंग। और इसकी जो कमर की साइज़ है, कितने कमर तक की साइज़ के लोगों को ये लहंगा आने वाला है, तो इसे मैं मेज़र करके आपको बता देती हूँ। डबल लेयर में मेज़र करेंगे। अंदर की तरफ जो आपको ब्लिंगी सा दिख रहा है, ये इन्होंने ब्लाउज़ का फैब्रिक जो है कमर में ही टक इन किया हुआ है।
तो मेज़र करने पे आ रहा है, इसकी साइज़ आ रही है 22 इंच, यानी 44 कमर इंच तक के लोग जो है आसानी से पहन सकते हैं। जिसकी भी कमर की साइज़ जो है 44 इंच है, ये लहंगा उसको आराम से आ जाएगा। कर लेते हैं कि लहंगे की लंबाई कितनी आ रही है, तो इससे आपको अंदाज़ा लगेगा। आप जहाँ पे भी लहंगा अपना टाई करते हैं, जहाँ पे भी आप जितनी भी <laughs> हाइट से लहंगा आप पहनते हैं जहाँ पे, वहाँ से आप एक बार मेज़र करके देख सकते हैं कि ये लहंगे की लंबाई जितनी आ रही है उसी हिसाब से आप अकॉर्डिंग अंदाज़ा लगा सकते हैं। और इसकी लंबाई आ रही है 43, एग्जैक्ट 43 इंच लंबा है ये लहंगा। तो उसी अकॉर्डिंग आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हील के साथ आपको ये कितना आने वाला है। आप नापने के बाद इसे परचेज़ कर सकते हैं कि हाँ इतनी हाइट तक के लोगों को आराम से ये लहंगा आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और बाकी इसका लुक कैसा आ रहा है ट्राई ऑन में तो आप देख ही सकते हैं कि पहनने के बाद इसका लुक कैसा आ रहा है। दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस लहंगे का घेर कितना है, तो फिर स्टार्ट करते हैं। और दोनों लेयर जो मैं एक साथ ऐसे अरेंज कर लूँगी और एक साथ ही नापूँगी, फिर हम जस्ट डबल कर लेंगे उसे। और देखते हैं इस लहंगे का घेर उन्होंने कितना दिया है। सब कुछ तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, देखते हैं। और यहाँ तक आ रहा है दोस्तों 100 सेंटीमीटर, तो यानी कि हो गया दो मीटर, एक मीटर इस साइड, एक मीटर उस साइड, दो मीटर। इसके बाद से हम फिर से नाप लेते हैं। इसके बाद से यहाँ से फिर से मैं आपको, और इसका घेर आ रहा है फ्रेंड्स 40 सेंटीमीटर, यानी कि 40 का जस्ट डबल अप कर लीजिए 80 सेंटीमीटर, यानी 2 मीटर 80 सेंटीमीटर तक का ये लहंगा है। यानी कि 3 मीटर में जो है सिर्फ 20 सेंटीमीटर कम है, यानी लगभग लगभग आप बोल सकते हैं कि 3 मीटर का इसका घेर आपको मिल जाता। तो घेर तो जस्ट वाव है इतने कम प्राइस में। प्राइस के अकॉर्डिंग इसका घेर उन्होंने बहुत ही अच्छा रखा है। लगभग लगभग आपको 3 मीटर तक का घेर मिल जाता है इस लहंगे में, जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। अब बात करते हैं इसके ब्लाउज़ की, क्योंकि इसका ब्लाउज़ इसी में अटैच है, तो मैं आपको इसका ब्लाउज़ भी दिखा देती हूँ। एकदम हैवी एम्ब्रॉयडर्ड ब्लाउज़ मिलने वाला है आपको, और इसके साथ आपको ब्लाउज़ के साथ आपको लाइनिंग भी मिल जाती है। इस तरह से इन्होंने लाइनिंग भी प्रोवाइड की हुई है, तो आपको लाइनिंग अलग से परचेज़ नहीं करना पड़ेगा। और ये है इसके ब्लाउज़ का फैब्रिक है, पूरा फुल्ली एम्ब्रॉयडर्ड आपको मिलने वाला है। सेम बड़े बड़े सीक्वेंस लगे हुए हैं। बनने के बाद ना इसका जब आप पेयर करेंगे इस लहंगे का लुक मुझे लगता है बहुत ही प्यारा आने वाला है, क्योंकि ब्लाउज़ बहुत ही प्यारा लग रहा है। पहनने के बाद इसका लुक बहुत ही प्यारा आएगा, बन जाएगा जब इसका ब्लाउज़। इस तरह से आपको ये ब्लाउज़ की डिटेलिंग मिल जाती है। पूरा फ्रंट एंड बैक पूरा आपको एम्ब्रॉयडर्ड मिलने वाला है, इस तरह से है। और स्लीव बहुत ही लंबी नहीं लगती है मुझे बन पाएगी, हाँ छोटी स्लीव इसमें आपकी आराम से बन जाएगी। हैं इसके दुपट्टे की, तो दुपट्टा इन्होंने एकदम लाइट रखा है, लहंगा और ब्लाउज़ दोनों बहुत ही हैवी है। और ये है इसका दुपट्टा। दुपट्टा इन्होंने नेट का फैब्रिक दिया है। नेट का फैब्रिक सॉफ्ट है, बहुत ही ज़्यादा सुपर सॉफ्ट भी नहीं है, ना ही बहुत ही हार्ड है।
अच्छा सा सॉफ्ट सा दुपट्टा है और पूरे दुपट्टे में आपको ना ये इस तरह से सीक्वेंस एंड जरी वर्क की एम्ब्रॉयडरी की डिटेलिंग मिल जाएगी, बॉर्डर की डिटेलिंग बनी हुई है, बीच बीच में आपको इस तरह से बूटियों वाली भी डिटेलिंग मिल जाएगी और दोनों एंड के किनारों पे ना आपको इस तरह से टेसल्स वाली डिटेलिंग मिल जाती है, लेस लगी हुई है इस तरह से है। दुपट्टे की जो चौड़ान है आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इतना चौड़ान का दुपट्टा आपको मिलता है, ना ही बहुत ही चौड़ा है ना ही कम चौड़ान का दुपट्टा, अच्छी चौड़ान का दुपट्टा आपको मिल जाता है। और पूरे दुपट्टे में आपको ये एम्ब्रॉयडरी मिलेगी, नीचे के साइड में भी दोनों तरफ मतलब बॉर्डर में ये पूरी एम्ब्रॉयडरी मिलेगी। बीच बीच में आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितनी ज़्यादा डेंस में बूटियाँ बनी हुई हैं, ऐसा नहीं कि बहुत दूर दूर बूटियाँ बनी हुई हैं, इस तरह से पूरी इसमें बूटियाँ बनी हुई हैं। दुपट्टे की अगर लेंथ की बात की जाए तो सवा दो मीटर लेंथ का आपको दुपट्टा मिल जाता है। आराम से आप इसे लहंगे पे कैरी कर सकते हैं, स्टाइल कर सकते हैं। ओवरऑल अगर लुक की बात की जाए दोस्तों ना, तो ये लहंगा बहुत ही प्यारा लग रहा है। प्राइस के अकॉर्डिंग टोटली वर्थ it लगा मुझे, क्योंकि आपको पंद्रह सौ रुपये के अंदर ये लहंगा मिल जाता है। सब कुछ बहुत ही अच्छा है, हैवी एम्ब्रॉयडर्ड ब्लाउज मिल जाता है, कैन कैन वाला लहंगा मिल जाता है, लहंगे का घेर भी आपको अच्छा मिल जाता है, ऐसा नहीं कि बहुत ही कम घेर के साथ आपको मिलता है। दुपट्टे की भी लेंथ इन्होंने अच्छी रखी है और इमेज में जो कलर दिखाया गया है ना, सेम वही कलर आपको मिलता है। पेस्टल पिंक कलर है, काफ़ी प्यारा सा पिंक कलर है। कैमरे में आपको हल्का सा डिफरेंस नज़र आएगा, लेकिन इमेज में meesho की जो पिक्चर लगी हुई है ना, सेम वही वाला कलर आपको आने वाला है। इसलिए मैं यहाँ पे बार बार क्लियर कर रही हूँ, क्योंकि ना पेस्टल कलर के जो भी क्लॉथ होते हैं ना, वीडियो में ना थोड़ा सा हल्का सा उन्नीस बीस का कलर का अंतर आ जाता है, तो इसलिए आप कलर का ध्यान रखिएगा। जैसा meesho में जो कलर दिखाया गया है फोटो में, वही कलर आपको मिलने वाला है। और पहनने के बाद बहुत ही प्यारा लगेगा। अगर आपकी खुद की इंगेजमेंट है या रिसेप्शन पार्टी है और आप बहुत ही कम बजट में अगर लहंगा चाहते हैं तो आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, या फिर एज अ वेडिंग गेस्ट भी आप इसे पहन सकते हैं। अपने आपके घर में किसी की शादी है, रिसेप्शन पार्टी है, तो उसमें भी आप इस लहंगे को कैरी कर सकते हैं, बहुत ही प्यारा लगने वाला है। दो दोस्तों यही था मेरा आज का मीशो lehenga haul की अनबॉक्सिंग एंड इसका review and try on. I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए। Bye bye, take care.